आज मैं शेयर कर रही हूँ रक्षाबंधन स्पेशल बहुत ही स्वादिष्ट और मैदे से बनी हुई मिठाई। और इस मिठाई को ना आप घर पे बहुत ही आसान तरीके से बना के तैयार कर सकते हैं। तो यहाँ पे मैं गैस पे रख दी हूँ पैन और इसमें डाली हूँ दो बड़े चम्मच देसी घी और इसमें डाल रही हूँ एक कप मैदा। और मैदा को मैं थोड़ी देर तक भून लूँगी, यानी कि हल्की सी इसमें से खुशबू आने लगेगी, इतना ही भूनना है, बहुत ज़्यादा इसको डार्क ब्राउन वगैरह नहीं करना है। और इधर हमारा जो मैदा था वो भुन चुका है, तो मैं फिर अब यहाँ पे दूसरी कढ़ाई रखी हूँ और इसमें डाली हूँ एक कटोरी चीनी और जितना चीनी है ना उसके आधा कटोरी मैं इसमें पानी डाली हूँ, क्योंकि हमको एक तार की चाशनी तैयार करनी है तो बहुत ज़्यादा पानी नहीं डालना है। और एक तार की चाशनी आप जब जो आप चाशनी रखे हैं उसमें से जब बबल्स आने लगें और थोड़ा चिपचिपी हो जाए तो आपकी चाशनी बिल्कुल परफेक्ट होती है। तो मैंने बना ली और इसमें जो मैं मैदा भून के रखी थी उसको डाल दी हूँ। और एक कटोरी मैं डाली थी यहाँ पे मिल्क पाउडर, अगर जो आपके पास है तो डालिए, नहीं तो आप स्किप भी कर सकते हैं। उसकी जगह पे आप खोया का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो यहाँ पे हमने जो मिक्सचर है उसको तैयार कर लिया है। तो यहाँ पे मैं आधा से यानी कि फोर्थ में से थ्री भाग को एक थाली में निकाल ली हूँ और एक भाग को हमने अलग रखा है, उसकी स्टफिंग तैयार कर लूँगी। तो यहाँ पे मैं ली हूँ एक कटोरी काजू और एक कटोरी पिस्ता और चार पांच इलायची को हमने उसके दाने को निकाल लिया था और इसका एक दरदरा सा पाउडर तैयार कर ली हूँ। अब और जो मैं इधर रखी हूँ, जो मैदे का मैं मिक्सचर तैयार करके रखी थी उसके अंदर इसको डाल दूँगी और इसको अच्छी तरह से हाथों से मिक्स कर लूँगी, एक डो के फॉर्म में कर लूँगी इस मिक्सचर को। इस मिक्सचर को जो उधर मैं मैदे की स्टफिंग तैयार करके रखी हूँ उसके अंदर इसको फिल करना है। तो हमने यहाँ पे अच्छी तरह से मिक्स कर लिया और अब मैं इसमें थोड़ा सा फूड कलर डाल रही हूँ एक पिंच के बराबर और उसको दूध में घोल ली हूँ। और यहाँ पे मैं येलो कलर का इस्तेमाल कर रही हूँ, आप चाहें तो ग्रीन, रेड किसी भी कलर का फूड कलर आप इस्तेमाल कर सकते हैं। अगर जो आपको फूड कलर नहीं पसंद है तो आप ऐसे भी बना सकते हैं। तो हमने यहाँ पे स्टफिंग में डाल दी। इसे डालने से ना थोड़ा सा उसका कलर डार्क हो जाएगा और दो कलर में दिखेगा तो अच्छा लगेगा, इसलिए तो ऑप्शनल है, बहुत ज़रूरी नहीं है कि आप फूड कलर का इस्तेमाल करें, अगर जो आप चाहते हैं तो कर सकते हैं। तो यहाँ पे जो हमारा मिक्सचर है, जो स्टफिंग है, उसको हमने तैयार कर ली है। अब जो इधर आटे का मैं तैयार करके रखी हूँ।
मिक्सचर उसको हम अच्छी तरह से ठंडा कर लिए हैं और यहाँ पे मैं ली हूँ फाइल पेपर और प्लेट में बिछा ली हूँ। अब इस डो का मैं दो भाग कर लूँगी और इसको मैं चकले पे रख के और बेलन के सहारे से थोड़ा बेल लूँगी। रोटी की तरह इसको बेल लूँगी, बहुत पतला भी नहीं करूँगी, जैसे मोटी रोटी बनाते हैं उस तरह से इसको बेल लूँगी। तो हमने यहाँ पे बेल लिया है और अब जो मैं स्टफिंग रखी हूँ उसका हाथों से दबाते हुए रोल जैसा करते हुए इसका भी दो भाग कर लूँगी और इसके अंदर स्टफिंग को भर दूँगी। तो ऐसे ही दबाते हुए इसको भर देना है। और ये जो मिठाई है ना मैदे की, बहुत ही स्वादिष्ट बन के तैयार होती है। और आप सभी को तो पता ही है कि आजकल त्योहारों पे आपको बिल्कुल चाहें कि फ्रेश ताज़ा मिठाई मिले तो नहीं मिलेगी। हर मिठाई के अंदर कुछ ना कुछ तो कुछ ना कुछ सिंथेटिक चीज़ों का इस्तेमाल करते ही हैं। तो सबसे अच्छा है कि आप घर पे ही मिठाई बनाएँ, थोड़ा उनकी तरह मान लीजिए कि आपका परफेक्ट नहीं बने लेकिन फिर भी शुद्ध साफ तो रहेगा कम से कम। तो इसलिए और यहाँ पे जो है हमने स्टफिंग को फिल कर दी है इसके अंदर और अब इसको फाइल पेपर के ऊपर रखूँगी और अच्छी तरह से कवर करते हुए कम से कम डेढ़ से दो घंटे तक फ्रीज़र के अंदर इसको रख दूँगी, ताकि जो ये हमारी मैदे की जो रोल है ये अच्छी तरह से सेट हो जाएगी और इसके बाद मैं इसकी कटिंग करूँगी। तो इसी प्रोसेस में जो दूसरा भाग है उसको भी बना के तैयार कर लूँगी और इन दोनों को अच्छी तरह से सेट करके और रख दूँगी। तो आई होप कि आप सभी को ये मैदे से बनी हुई स्वादिष्ट मिठाई बहुत पसंद आएगी और आप सभी भी ज़रूर ट्राई करेंगे। तो यहाँ पे दो घंटे हो गए हैं और फ्रीज़र से मैं बाहर निकाली हूँ और कट कर रही हूँ। तो देखिए बहुत ही स्वादिष्ट और बहुत ही सुंदर डिलीशियस मिठाई बन के तैयार हुई है रक्षाबंधन स्पेशल। और कल मैं रक्षाबंधन पे इस मिठाई से ही रक्षाबंधन सेलिब्रेट करूँगी। तो आप सभी भी ज़रूर बनाइएगा। अगर जो आप सभी को ये मिठाई अच्छी लगती है तो वीडियो को लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। अगर जो आप सभी हमें फेसबुक पे देखना चाहते हैं तो फॉलो कर सकते हैं। तो चलिए आज के लिए इतना ही, फिर मिलती हूँ कुछ और रेसिपी के साथ।
और यहाँ पे मैं प्लेटिंग कर रही हूँ और बहुत ही ब्यूटीफुल बन के तैयार हुई, बिल्कुल लग रहा है बाज़ार के जैसे और टेस्ट तो बहुत अच्छा है। हमने यहाँ पे चीनी का इस्तेमाल थोड़ा कम ही किया है। अगर जो आप ज़्यादा मीठा खाना पसंद करते हैं तो ज़्यादा चीनी का इस्तेमाल कर सकते हैं। तो देखिए मैं यहाँ पे दिखा रही हूँ, बिल्कुल बाज़ार की तरह बनी है, बहुत ही स्वादिष्ट बन के तैयार हुई है।